बिल्कुल पनोती लग चुकी है और पनोती से पहले भी लगी थी माचलो करनाटक में भी पार्टी को पनोती लगीगी और जनता ने वोट की चोट दे दिये बीजेपी को मध्य परदेश की बात कर लिजे शिवराज मामा को जनता ने पूरी तरीके से खारिज कर दिया है राजस्तान में अशो गलोट साब फिर से सरकार बनने जा रहे हैं 36 गड में कॉंग्रेस की सरकार फिर से बनने जा रही है हम लोगों का एक नारा भी है काम किया है दिल से कॉंग्रेस फिर से तो कॉंग्रेस ने जिस तरीके से जनता ने हम पर भरोसा जताया है और उसके लिए हम जनता का बहुत आभार वेक्ट करते हैं क्योंकि जनता ने जिस तरीके से हम पर जो ये विश्वास और जो भरोसा जता है उसको हम पूरी तरीके से उस भरोसे को कायम भी रखेंगे क्योंकि जो हम वादे करते हैं वो वादों को निभाते हैं हमने हिमाचिल में देखा जो वादे की यह, करनाटक में जो हमने वादे किये, पूरे किया है, क्युकि अब जंता को समझ आ गया है कि जो BJP दावे करती थी, वो जूटे थे, खोकले थे, जुम्ले बाजी थी, यह जंता को समझ आ गया है, जहां राजियों में चुना हो रहे थी बीजेपी बीजेपी अकमल खिल रहा था अब की बार ऐसा क्या जादू चला कि मोदी जी का जादू फेल आप देख रहे हैं। आज के समय में लोगों को जूटे जुमले बाजों पर बिल्कुल भरोसा नहीं है। लोगों को काम चाहिए। की नफरत फिला रही थी। एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी है जो लगातार मोहबत की बात करती है। लोगों को जोडने का काम करती है और पूरी तरीके से जो हमने इससे पहले भी देखिए सरकार में रहे हैं। शाषन चलाया है। हमारे पास वीजन है, हमारे पास काम करने का एक द्रस्टी कोंड है। बीजेपी के रेली में जो आ रहे थे, वो ये कहा रहे थे हम कॉंग्रेस को वोट देंगे, लेकिन हम सर्फ देखने के लिए आ रहे है है। तो जनता बहुत समाट है, जनता इनके बैकावे में अब नहीं आने वाली है देखे काट की हांडी बार बार नहीं चड़ती है इनकी दो बार जूट की हांडी चड़ चुकी है लेकिन अब जनता काट की हांडी सर्फ विश्वास की और जो की दावे करती है जो काम करती है उस पर अपना बटन दबाने जा रही थी और उन्होंने तीन दिसंबर में आप सब के सामने तैह होगा कि किसकी सरकार बनने जा रही है कॉंग्रेस पार्टी की सरकार इसलिए बनने जा रही है क्योंकि देखे हमने जो काम किया जनता के भी जाकर लोगों को अशो गैलोत सरकार देखे ऐसे नहीं ने किरतिम साफित कि 25 लाग चिरंजी व्योजना के तैद दिये गए आप सोचिए कि लोगों के घर बिग जाते हैं अपना इलाज कराने में गहने गिर्वी रखने पड़ते हैं लेकिन अशो गैलोट साब ने कैसा स्वास्त जिसे स्वास्त योजना दी जो कि पूरे देश के अंदर एक नजीर पेस होने जा रही है और अब उसकी राशी 25 लाग से बढ़ाकर 50 लाग कर दी गई है तो ये लोगों का विश्वास है और दूसरा आप सोचे अभी कली देखे कि चुनाव खतम हुए सिलेंडर के दाम बढ़ा दिये लेकिन हम 500 रुपे में सिलेंडर दे रहे थे तो जनता को वो सरकार चाहिए जो कि समाज कल्यांड कारी नीतियों पर काम करती है वो सिर्फ ये नहीं कि 15 लाग आएंगे 2 करोड नोक्रिया दी जाएंगे लेकिन दिया कुछ भी नहीं आज जनता तो बीजेपी को ये जानती है कि तो खोगले नारों के लिए प्रशेद है इस बिल्कुल पनोती ही है क्योंकि देखे पनोती क्यों कह रहे हैं हम एक तरफ कह रहे थे कि हम तो सो स्मार्ट सीटी बनाएंगे हम काला धन वापिस लाएंगे जूटे जूटे वादे कर रहे थे फिर अप देश के प्रधान और ये नाम हमने नहीं दिया जनता ने दिया और जिस तरीके से देश के प्रधान मंत्री को जिस भाषा में इस्तमाल करते आए हैं मूर्खों के सरदार ऐसे से शब्द जो कि हम सोचते हैं कि प्रधेश के पूरे देश के मुख्या है उनको ऐसी भाषा का इस्तमाल नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे लगता है कि जनता ने उनको पनोती नाम दिया है और प्रौती वो शाबित भी हो गया है लेकिन जिस तरीके से प्रवक्ता पहले आप देखेंगे कि किस तरीके से चीखे मार मार कर बोलते थे अब वो बिल्कुल शान्त हो गया है कि आपने परवक्ता नहीं बेज रहे हैं अदर्वाइस तो इससे पहले तो वो चीखे मार मार कर बोल रहे थे शिवराज मामा ने काम किया है जबकि मोदी जी ने उनके काम को नकार दिया वह राजस्तान में कि मैं भविश्वाणी कह रहा हूं अशोग अब मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे नहीं देखे आप तो मुझे लगता है कि देश की जनता जो 140 करोड की जनता है वो मोदी जी के किसी भी बयान पर भरोसा नहीं करती है उनको लगता है कि जो भी वो जब बोलने आते हैं तो लोग टीवी बंद करके चले जाते हैं कि पता नहीं क्या बोल दें में गए, 36 गड़ में गए, तेलंगाना में गए, वहाँ पर तो कह दिया हम भी सी मुख्य मंतरी बना देंगे, इतने बड़े बड़े दावे मोदी जी मेहनत करने वाले नों ने तो कहा जो देश में किया है वो इन पांच राजियों में करेंगे, मौका दी जी हमें डबल इं मंतरी नहीं है, वो पूरी जनता के परधान मंतरी हो, बीजे पी के नहीं है कि आप 24 गंटे आप रेलियों में ही वेस्त रहेंगे, चुनावी मोड में रहना अच्छी बात है, लेकिन इस तरीके से नहीं, आपको जाकर काम भी करना होगा, जिस जनता ने आपको बठाया है, केंदर में बठाया है, आप काम कप कर रहें, आप तो काम नहीं कर रहें, आप तो लगतर चुनाव परचार कर रहें, और चुनाव परचार में भी क्या बोल रहें, आप कॉंग्रेस को गरिया आ रहे हैं, बार बार, कॉंग्रेस की आलोचना कर रहे हैं, देखें, चुनाव किसी की आलोचना करके नहीं होता चुनाव में जंता उसको वोट देती है जिसने काम करके दिखाया हो इससे पहले भी बार बार पूचते हैं सतर साल में क्या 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 काम किया इनको बता दे सुई से लेकर और हवाई जहाज तक एरपोर्ट तक हमने बनाए और उनको यह बेचने का का अभी के अंदर में सरकार तो है न मोदी जी कि लोग कहते हैं मोदी मैजिक जलता है क्या ऐसी वज़ा होई कि यह जो रिजल्ट आ रहा है एकजिट पॉल आ रहा है एकदम पासा पलट गया बीज़ेपी का सूपरा साफ देख रहा है अहालत पतली दिखाई दे रही देखें मुझे लगता है कि एकजिट पॉल के माध्यम से तो जनता के बीच ये तो है कि हाँ बई बीजेपी हार रही है लेकिन हम लोगों को तो बहुत पहले से ही ये पता था क्योंकि जब जिस टाइन चुनाव की तारीके अलान हुई उसी दिन उद्गोश हो गया था बीजेपी हारने जा रही है और हमारे नेता जो की खटके साब ने बहुत पहले ये ट्विट भी कर दिया था की चुनावी उद्गोश के समय ही की बीजेपी चुनाव हार रही है क्योंकि देखे जनता अब ऐसी सरकार नहीं चाहती है जो लगाता जूटे वादे करें जूटे नारे दे लेकिन काम कुछ नहीं करें अब देखे 18 साल से सिवराज मामा की सरकार रही लेकिन वहाँ पर नोक्रिया कितनी दी एक भी नोक्रिया नहीं दी छे साल में MPPCS में एक भी भरती नहीं की अब आप सोचिए कि जहां एक तरफ राजस्तान की सरकार आप तुलना कर लीजे 2,13,000 के करीब हमने सरकारी नोक्री देने का काम किया एक तरफ बीजेपी की सरकार है जहां कोई काम नहीं होता हर्याना है वहीं बगल में ही वहाँ दो करोड दो लाग पत जो है खाली है आप सोचिए कि जिस जिस परदेश में बीजेपी की सरकार है वहाँ पर कोई काम नहीं होता है वहाँ कोई काम नहीं होता लेकिन जहां कॉंग्रेस की सरकार है वहां लगातार काम जनता खेल समझ गई है कि आप बीजेपी का खेला होने जा रहा है इन पाचो राजों के चुनाव के मादे हम बिल्कुल हम जीत चुके हैं हम ने तो यह जनता ने हम पर इतना भरोसा किया इस है कि तीन तारिक को नतीजे ऐसे होंगा कि बीजेपी की हालत खराब हो बिल्कुल नतीजे हमारे पक्ष में आएंगे और बीजेपी को उनको जिसे आईना दिखाने का काम आप जनता करने जा रही है तीन दिसंबर के रिजल्ट के माधियम से पार्टी को पनोती लगी और ज एजनड़ा चलेगा इस देश में सर्फ मुद्ध के बात होगी वहाँ पर इस तरी के से नहीं मोबद से के बीजे कुलें कब बिलकुल मोबद के दुकान खुलकर कुलने जा रही है पूरे देश ने जा तरह learners म deluga yeah